नमस्कार दोस्तों, डेटर स्ट्रक्सी की वीडियो सेरीज में आज हम डिस्कस करने वाले हैं सर्क्लर क्यूब सर्क्लर क्यूब बहुत साधे एक इंपोर्टेंट टॉपिक है, स्पेशली अगर हम युणिवर्सटी पॉइंट अफ विव से देखें, एक्जामिनेशन पॉइंट विव से बहुत साधे इंपोर्टेंट टॉपिक से और मौस्ट ली आता ही है तो सबसे परने देखते हैं जब हमारे पास Q में हमने linear Q पढ़ी चुके हैं तो उसके क्या disadvantage है जिस वज़े से हमें circular view को introduce कराना पड़ा तो हमने अपने लास्ट वीडियो में भी ही देखा कि जब हम elements को delete करना start करते थे तो हम finally delete करते एक ऐसे situation पर आगए थे जब हमारे पर सिरफ एक element था अब मेरे को deletion operation तो नहीं करना बट मेरे पास और सारे vacant positions पड़े हैं अब मैं insertion करना चाहते हूं सिरफ एक element है that is at the maximum position that is at end तो अब अगर मैं इसमें insertion करना चाहते हूं तो यह मेरे को overflow condition दे रहा और यह में को insert नहीं करने दे रहा और overflow condition क्यों आ रही है मेरे rear क्या है that is max size 4k equal अब अगर मेरे को कोई insert करना है तो पहले में rear को increment करती थी और उसके बाद मैं उसको insert करती थी लेकिन इस case में increment कर रही क्योंकि अगर मैं increment करूंगे तो max size से बड़ा हो जाएगा और वो मेरे को नहीं करने दे रहा तो अब यह तो चलो चार ही हमारे पास elements है तो three elements मेरे के position मेरे पास waste जा रही है लेकिन अगर मैं इसी कोई thousand elements की बात करूं तो क्या होता है उस case में 999 elements की position जो है मेरे पास वो तो सब्सक्राइब कर सकती है तो इसका फाइदा क्या हो रहा है तो इस drawback की वज़े से हमने circular q को introduce करा था तो आइए देखते हैं कि circular q होता क्या है तो आइए जोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले है तो circular q exactly है इसमें क्या होता है हम अपने first element और last elements को join करा देते हैं वह कैसे हम हमारे पास एक q given है जिसमें हमारे पास 0 से 7 तक चल रहा है that means इसका size क्या है 8 तो अब हमने क्या देखा हमारा 0 और 7 इन दोनों को जोइन करा रहा है मतलब यह मेरे simple q बनाती तो उसको last position को first के साथ हम जोइन करा देंगे अभी थोड़ा से आगर देखते हैं थोड़ा करकर आ जिसको हम example से समझते है the very first case is when front equals to 1 and rear equals to n इसका क्या मतलब है अभी हमारा पास जो लीने क्यों होती थी उसमें क्या होता था अगर सारे elements भर जा है तो हम simple कह देते थे कि हमारा अगर rear end के equal है तो हमारी overflow condition है लेकिन अगर मेरा इसमें rear भर चुका है means rear position पर कोई है fourth position पर कोई element है बट उसकेस में आकर rear को increment करती तो तो मैं वापिस नहीं आ सकती थी चाहे ही vacant भी क्यों नहीं हो बट इसकेस में हम जोइन करते है last element को first element को that means अगर मेरे यहाँ पर position मेरे को insert करना है और यहाँ positions vacant थी तो फिर मैं यहाँ पर insert कर पा रही है तो इस वज़े से हम यहाँ पर condition हर एक position पर कुछ नो कुछ value होने चाहिए यह तो comment था यह तो हम लास्ट वीडियो में भी देखे चुके थे तो next condition देखते है that is ऐसा भी तो सकता है कि random ली कहीं से start करा से 30 से मैंने start किया था insert करना 30 पर हो गया 40 पर हो गया उसके उसने 10 कर दे 20 कर दिया अब यह भी मेरे overflow condition आ यह भी मेरे बीच में से मेरे बढ़ने start करें तो जहां भी front था वह हमेशे रियर के plus one हो जाए अगर एक जादा हो जाए यह से तब मेरे लिस्ट कंप्लेटली फूल है तो आई ही इसका pictorial diagram से समिझते हैं कि इसमें इंसर्शन और डिलेशन किस तरह से करेंगे तो सबसे पहल अब मुझे next element insert करना है say 20 तो मुझे क्या करना पड़ेगा simply rear को increment करूंगी और उस पर इंसर्ट करा दूंगी जैसे हम linear क्यों में भी करते थे अब मेंको next element insert कराना है say 30 मुझे क्या करना है इंसर्ट तो करा सकते हूं क्योंकि एक linear क्यों नहीं है में पस vacant positions है मेरे last position first position से connected भी है that means में insert करा सकते हूं लेकिन अब pointers किस तरह से move करेंगे जो हमारे रियर अभी 4 था वो हमने set कर दिया at 1 और फिर उसके बाद insert करा दिया मतल means overflow condition नहीं आई है तो फिर मैं रियर को 1 पर reset कर दूगे अब next हमें 40 को insert कराना है अगर तो simply हम रियर को increment करेंगे say 50 या कोई भी element insert कराना है तो मैंने देखा कि मेरी overflow condition आ चुकी है क्योंकि मेरा front rear plus 1 है that means जो हमने case 2 study करा था भी पीछे वह बला case आ चुक है that means अभी मैं और elements को insert नहीं करा सकते हैं इसके अलावा एक case ओर आ सकता था जो हमने पढ़ा कि अगर front one or rear है तब भी हमारा overflow condition को case आ सकते हैं जो हम इस तरह से depict करते हैं तो आईए अब इसका एक बार एक deletion का भी pictorial diagram देखते हैं और फिर इन दोनों के algorithms को study करेंगे सबसे पहले हमने वही क्यों जो हमने insert कर चुके थे अब तक overflow condition आ गई थी तो अब हम आगे insertion नहीं करें बढ़ हम deletion तो perform कर सकते हैं तो अगर हमें deletion करनी है और उरसे में को delete करना है 10 मैं क्या करूंगे front को simply increment करूंगे जैसे linear की हमें करते थे और मेरा 10th element भी delete हो चुका है तो मेरा front कीतना हो चुका है 20 पर पहले 3 पर अब जैसे ही मेरेको next element को delete करना है और क्योंकि अब मेरा front n पर आ चुका है मैं front को reset कर दूँगी one क्योंकि ऐसा भी तो सकता ना कि पिछे जो list रह चुकी है उसमें भी कुछ elements exist करते हो तो हमने front अगर n था तो उसको initialize कर रहते है front equals to one यह हम algorithm में भी एक part में consider कर लेंगे जहांपर हम delete करते हैं तो finally मेरा front one हो गया है rear two हो गया हमें को फिर से delete करना है कुछ ने इसको item में डालूँगी इसको simply increment करके delete कर दोगी similarly अगर हमें 40 को delete करना है तो यहां पर हमारी special condition आ चुकी है कि इस case में गणों को zero's reset कर देंगे और हमारी queue empty हो जाएगा तो आई अब इनके insertion और deletion के algorithm देखते हैं एक बर यह पीछे आकर वीडियो को post करके इनका pictorial diagram देखकर खुद से algorithm construct करने का try करूँ क्योंकि अब तक हमने इतनी algorithms construct कर लिया हो आए हो आपको pictorial diagram से एक example से ही अपने algorithm खुद से design करना आ गया होगा और still अगर कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप comment box में पूच सकते हैं तो आगे अब इसका algorithm को देखते हैं यहाँ पर हमारा पास five elements है जिनको हम consider करेंगे q जो हमारा array जो stack के case में s होता था then n is a max size जिसके भी हाफ पे हम overflow conditions को देखा करते थे and item जो हम read करेंगे insert करने के लिए front and rear आथा pointers सबसे पहले step क्या होगा overflow condition हमने क्या देखा था दो overflow conditions होती है इसलिए हमने दोनों overflow conditions को और operator के साथ लगा दिया और operator क्या के था अगर कोई भी condition true हो गई तो यह आगे नहीं चलेगा यहीं से हम exit कर जाएंगे मत पूरे प्रोग्राम से बहार आ जाएंगे फिर हमने देखा क्या-क्या overflow condition थी कि front अगर one है और rear end है यहां पर हमारा end operator है क्योंकि दोनों conditions mandatory थी यह तो यह condition हो जाए यह front equals to rear plus one हो जाए है जो हमने अपने example में देखा तो दोनों में से कोई भी condition आ जाएगी तो हम exit कर जाएंगे प्रोग्राम से print कर आके overflow condition आ चुकी है फिर उसके बास क्यों कर रहे हैं तो हमारा पास special condition होती थी जो क्या कहती थी कि अगर मेरा front zero है that means मैं को first element को insert करना है तो मैं दोनों pointers को एक-एक से increment करती हूँ फिर हमने क्या देखा था यहां पर एक special condition डालने थी जो linear Q के case में नहीं थी वो क्या था कि अगर मेरा rear end है तो मैं उसको rear को reset कर दोंगे one पर increment insertion के case में और else otherwise और सारा कुछ चल रहा है मतम ना ये condition की पहला element है ना ये condition है की last element पर थे तो हम simply rear plus plus करेंगे चाहे हम कहीं भी है फिर उसके बाद finally हमारे पस वो position खाली हो गई है और हमने वहाँ पर insert कर दिया है and this was all about our insertion algorithm तो सबसे पहले overflow condition चेक करें जो यहाँ पर इस case में दो है उसके बाद हमने normal उसने special condition चेक करी पिर एक हमारी condition है जो circular view केते हैं और rear plus plus ये generally होता ही था and then insertion ये बहुत important topic है university point of view से तो फिर इसको university examination के लिए अगर आप study कर रहे हो तो इसको थोड़ा अच्छे से करना और इसका attemptation बिल्कुल वैसे ही होगी जैसे हमने अभी pictorial diagram में study किया तो आजिए अब deletion का भी एक बार ही algorithm देखते हैं तो सबसे पहले हमें deletion में same parameters फास्स करेंगे आपर हम underflow condition चेक कर नहीं कर सकते हैं फिर उसके बाद deletion के case में क्या करते थे पहले हम एक temporary variable item में उसको assign करते थे after that हम उसको delete करते थे delete करने के लिए front को increment कराते थे हमारे पास underflow condition आ गई हमने delete करने के लिए assign भी कर दिया उसके बाद अब हम इस चेक करने special condition special condition क्या थे अगर मेरा front equals to rear है that means मैं दोनों को इनिशिलाइज कर दूने 0 से फिर क्योंकि हम circular क्यों पढ़ रहे हैं तो हमारे पास एक special condition आनी थी वह क्या था कि अगर मेरा front in है तो मैं उसको initialize कर रहे देती थी one से and finally front plus plus and exit so this was all about circular q I hope आपको यह video lecture पसंद आया होगा अगर आपको कोई पी डाउट या सजेशन है तो आप कमेंट बोक्स में सरूर दीजेगा और अगर आपने वीडियो को अब तक लाइक या शेयर नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक और जादा जादा शेयर करें and please subscribe my channel and press the bell icon for latest updates. शुक्रिया, धन्यवाद, thank you.